बिहार में चुनाव से पहले मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने नया वीजन जारी कर दिया है इससे पहले भी नितीश कुमार ने 2015 में कुछ इसी तरह से वीजन जारी किया था यानि कि लॉइंज कर दिया है। आखिर क्या है नितिश कुमार की विजन पार्ट्व में और किन मुट्स को जोड दिया गया है? ये हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे। बिहार विधान सबाच उनाओं से पहले मुख्य मत्री निदीश कुमान इस पहले निदीश कुमान ने कुछ इसी तरह 7 निदीश कुमान जारी किया है जिसमें अगले 5 साल की बिहार में जो विकास के कारेकरम चला जाएगा उसका लेका जोगा था लेकिन अब एक बाद फिर नितिश कुमार ने निश्य पार्ट टू में नितिश कुमार ने सबसे पहले प्राथिमिक्ता युवाव को दी है जिसके अंतरगत पिछले पांस साल में युवाव के लिए किये जाने वाले कारिमिक्रमों का लेखा जोखा जाये दिया गया इसके साथ ही अगर दूसरी बात करें तो महिलाओ को शर्षक्त बनाने पर भी नितिश कुमार ने जोड़ दिया है नितिश कुमार ने अपने विजन में कई परीजो योजनाओ का जिक्र करते वे आने वाले समय में महिलाओ को शर्षक्त बनाने के लिए की जाने वाली योजन ने रखा है यहाँ भी सभी गाओ में सोलर श्ट्रीट लाइट लगाने का लक्षे रखा गया है पिछले 5 साल में हर गर नल्वे जल यूजना लागू करने की बात भी गही गई है अब देखना ये हुगा कि इस वीजन के जरिये नितिश कुमार सत्ता हासल कर पाते हैं या नह कर दो